देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स में ये कह रहा है तुम्हारे पास एक अम्ब्रेला है जो टेन ट्रायंगल से बनी है, ठीक है, और डिफरेंट कलर्स के, समझो red blue red blue red blue ऐसे करके। ये कह रहा है कि ये बताओ कि दो जो डिफरेंट कलर्स है उनका कितना कितना एरिया लगा है, ठीक है बच्चों, क्लोथ का। तो देखो बच्चों, अगर टोटल मेरे पास टेन पीसेज है, if total number of pieces कितने हैं बच्चों, टेन है, ठीक है, और दो कलर्स है, तो I can say कि each colour will have how many pieces, पाँच पाँच पीस एक कलर के होंगे, ठीक है। Each piece will have, each colour sorry will have five pieces, है ना, each colour will have five pieces, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अगर रेड और ब्लू का कॉम्बिनेशन है तो पांच रेड पांच ब्लू होंगे, ठीक। चलो अब क्या करोगे, हम क्या करेंगे, एक का एरिया निकाल देंगे HERON'S FORMULA लगाकर, तो दस का एरिया आ जाएगा, ठीक। तो चलो क्या करेंगे, हमें यहाँ पे पता है ट्रायंगल में HERON'S FORMULA लगाने के लिए पहले एस निकालोगे, उसके लिए ए बी सी डी होना चाहिए, A B C sorry, A कितना है फिफ्टी, दूसरी side twenty, third side again fifty, ठीक है। तो यहाँ पे हम एस निकाल लेंगे सबसे पहले, semi perimeter, S is A plus B plus C divided by two, ठीक है। आप लोग लिख लीजिएगा S is equal to A plus B plus C divided by two, formula हर दफ़ा लिखना है, ठीक है, क्लियर। चलो ये कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी बाय टू, ये हो जाएगा एस तुम्हारे पास सिक्सटी, ठीक है, क्लियर है। चलो अब this is question number six, right, ठीक है। अब ये कितना आ गया तुम्हारे पास सिक्सटी। अब मुझे क्या करना है बच्चों, यहाँ पे मुझे अब एरिया निकालना है, तो area is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ये कितना हो जाएगा sixty into sixty minus fifty, again sixty minus fifty, again sixty minus C कितना है ट्वेंटी, सॉरी ये बी है तुम्हारा ट्वेंटी, ये है तुम्हारा फिफ्टी, ठीक है, क्लियर है। ये हो जाएगा under root sixty, this is ten, forty, again ten, ठीक है बच्चों। तो मैं यहाँ से क्या कर सकती हूँ, क्या क्या बाहर ले सकते हैं ये देखते हैं ज़रा हम लोग, ठीक है।
तो देखो बच्चों यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, क्या क्या बाहर लेंगे। सिक्सटी को मैं कैसे लिख सकती हूँ, सिक्स टेन ज़ार सिक्सटी, ठीक है। अगेन ये टेन फोर्टी इंटू टेन, ठीक है बच्चों। तो मैं यहाँ से बच्चों मेरे पास देखो, और सिक्स को क्या लिख सकती हूँ, टू थ्री ज़ा सिक्स, है ना, टू थ्री ज़ा सिक्स, राइट। और कुछ फोर्टी को हम लिख सकते हैं two into two into ten, ठीक है। मैंने प्राइम नंबर्स में सबको स्प्लिट कर दिया, ठीक है। अब देखो बच्चों क्या क्या बाहर आ सकता है। तो यहाँ पर बच्चों एक तो बाहर आ जाएगा तुम्हारा आ, टू, है ना, टू बाहर आ गया, टेन बाहर आ गया, अगेन टेन, एक और टेन बाहर आ गया। क्या बच्चा अब सिक्स अंदर रह जाता है, है ना। तो हम लिख सकते हैं इसको टू इंटू टेन, टू हो गया, टेन हो गया, एक और टेन आ गया बाहर, अंदर रह गया तुम्हारे पास सिक्स, ठीक है, सही। तो ये हो जाएगा two hundred root six metre square. ये क्या हो गया, एक पीस का एरिया है, है ना, एरिया ऑफ ईच पीस, ठीक है। और ऐसे मानो दो कलर्स हैं तो हर कलर के, एक कलर के कितने, पाँच पीस हैं, तो मुझे फाइव से वो मल्टीप्लाई करने पड़ेगा, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, area of five pieces of same colour कितना हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई करो, फाइव टू ज़ टेन, डबल ज़ीरो, रूट सिक्स मीटर स्क्वायर, ठीक है। और दूसरे भी जो पांच पीस हैं उनका भी सेम एरिया है, तो वो भी यही हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर सेवन पर।